हेलो बच्चों, मैं हूं आसिफ इकबाल, आपका फेस कोच। और अभी एक बहुत ही ज़बरदस्त न्यूज़ आई है, आपने देख भी लिया है कि आ गई NTA पर लगे आरोपों की सफाई। NTA ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उसके ऊपर जो भी पिछले दो तीन दिनों से आरोप लग रहे हैं उसके ऊपर सफाई दी है। सफाई के बारे में मैं बताता हूं। सबसे पहले पेपर लीक, ये पंजाब केसरी का जो रिपोर्ट है वो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। सबसे पहली बात, महानिदेशक सुबोध कुमार है, उन्होंने कहा कि कोई पेपर लीक नहीं हुआ है, एक सिरे से खारिज कर दिया। पहला मामला पेपर लीक का जो था कि कोई पेपर लीक नहीं हुआ है। और उन्होंने ये भी कहा कि चीज़ों का निष्कर्ष निकाला कि मामला सिर्फ छः परीक्षा केंद्रों तक सीमित था, जो अनियमितता मिल रही है वो सिर्फ छः सेंटर की है। उनका कहना यह है कि 1600 उम्मीदवार प्रभावित हुए थे उस अनियमितता में। पे, पहला पेपर लीक का मामला है वो क्लियर कर दिया कि है ही नहीं। 1600 लोग प्रभावित हुए थे और उनको ग्रेस मार्क मिला था और ग्रेस मार्क मिलने पर उनको उनको अब उस उनके जो ग्रेस मार्क मिला उनको उनको फिर से उसके ऊपर इवैल्यूएशन किया जा रहा है। उसके बाद एक कमेटी उन्होंने बना ली है, एक पैनल का गठन कर दिया है जो इस पर री इवैल्यूएशन करेगी। एक हफ्ते का टाइम लिया है इन्होंने। एक हफ्ते में वो जो बच्चे हैं जिन्हें ग्रेस मार्क मिला, जिसकी वजह से वो टॉप भी कर गए, उन्होंने ये एक्सेप्ट किया कि गड़बड़ी है और गड़बड़ी की वजह से ये सब हुआ है। और उन्होंने ये माना कि प्रश्न पत्रों का जो गलत वितरण हुआ उसकी वजह से लगभग 16,000 अभ्यर्थी प्रभावित हुए। और जो उम्मीदवारों ने, जो उम्मीदवार सेंटर्स वाले थे, उन्होंने ये आरोप लगाया था कि हमें समय कम मिला, पेपर गलत मिल गया, ये सब कुछ हुआ। तो उसकी वजह से मिला जुला करके महानिदेशक ने एक कमेटी बैठा दी है। जितने आरोप हैं उसको एक बार फिर से ये रीचेक करवाएंगे और रीचेक करवाने के बाद वापस से रिजल्ट बताएंगे कि क्या उसमें सही था और क्या उसमें गलत है। तो ये सब मान लिया है, लेकिन कोई भी अनियमितता से इनकार किया है, यानी कोई स्कैम हुआ है, स्कैम रिजेक्ट कर दिया। दो सवाल थे। पहला सवाल ये था कि पेपर लीक हुआ, रिजेक्ट, स्कैम हुआ है, रिजेक्ट। कुछ गड़बड़ियां हुई हैं, 16,000 अभ्यर्थियों को प्रभाव को प्रभावित हुए हैं, उनको एक्सेप्ट किया है और उसके लिए एक जांच कमेटी बना दी गई है। कमेटी बना करके उसकी रिपोर्ट बनाई जाएगी, रिपोर्ट बना करके फाइनलाइज किया जाएगा। मिला जुला करके NTA बिल्कुल इस मूड में नहीं है कि RE-NEET कराया जाए या री इवैल्यूएशन भी कराया जाए। तो चूँकि उसका कहना ये इतना बड़ा एग्ज़ाम है, दुनिया का, देश का सबसे बड़ा एग्ज़ाम है, तो इसलिए वो एग्ज़ाम कराने के बिल्कुल मूड में नहीं है। लेकिन प्रोटेस्ट जारी है। अभी आम आदमी पार्टी की भी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, हुई और तमाम जितने सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हैं वो लगातार इस पर वीडियो बना के डाल रहे हैं। तो प्रोटेस्ट जारी है, सभी लोग अपना प्रोटेस्ट जारी रखें और आगे आगे देखिए क्या होता है। Thank you very much, मिलता हूँ अगले वीडियो में आपसे।